So hello everyone guys, Har Mahadev, Radhe Radhe. कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप सभी लोग अच्छे अगर अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे। सो, आज मैं आपके लिए रीडिंग लेके आ गई हूँ। आपकी लाइफ में गाइस आपके true love कौन है, इस लाइफ टाइम में आपको true love मिलेंगे भी या नहीं। ओके, सो कौन है ये पर्सन, कौन होंगे, है ना, एंड क्या आप इनसे मिल चुके हो या नहीं, कब तक मिलोगे। सो आज हम इसी टॉपिक के ऊपर रीडिंग करने वाले हैं। सो, यहाँ पे guys new beginnings card. So आज की रीडिंग true love के ऊपर है। ओके, सो यहाँ पे गाइस न्यू बिगनिंग्स की एनर्जीज हैं। सो नई शुरुआत की एनर्जी से पहला कार्ड ही है ये। एंड अगर आपके नेम के इनिशियल्स ए से लेके एम के बीच में आते हैं तो आपके लिए फर्स्ट पाइल है। और यहाँ पे है रिस्पेक्ट कार्ड, और अगर आपके नेम के इनिशियल्स एन से लेके जेड के बीच में आते हैं तो आपके लिए सेकंड पाइल है। सो, दोनों ही पाइल्स आपके सामने हैं, आपको जो इच्छा है आपकी वो आप चूज़ कर लीजिए। अगर आप गाइस न्यू हो चैनल पे तो रीडिंग को स्टार्ट करने से पहले रीडिंग को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना, ओके, एंड ऑल पे सेट कर देना सो दैट आपको आने वाले सभी नोटिफिकेशंस मिलते रहें। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन के रिगार्डिंग पर्सनल रीडिंग लेनी है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर लेना। ओके, इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टाइम स्टैम्प्स के जस्ट ऊपर, या फिर आप लोग अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो, ठीक है। सो आई थिंक आज अच्छे से कैमरा सेटिंग हो नहीं रही है, बट इट्स ओके, अब हो चुकी है, है ना। सो आपको अच्छे से कार्ड्स देखेंगे अब। सो स्टार्ट कर लेते हैं गाइस फर्स्ट पाइल से, जिन्होंने भी न्यू बिगनिंग्स कार्ड को पिक किया है, जिनके भी नेम ए से लेके एम के बीच में आते हैं। ओके, सो फर्स्ट पाइल जिन्होंने भी न्यू बिगनिंग्स कार्ड को पिक किया है या जिनके भी नाम का पहला अक्षर ए से लेके एम के बीच में आता है तो आपके लिए है फर्स्ट पाइल। ओके, सो यहाँ पे आपके लिए क्या एनर्जीज आ रही हैं, आपके true love कौन है। ओके, सो देख लेते हैं कौन है ये पर्सन। सबसे पहले तो गाइज ये जो भी हैं इनके साथ आप अपनी न्यू बिगनिंग्स करने वाले, न्यू बिगनिंग्स आपकी लाइफ में इनके साथ आने के साथ ही हो जाएंगी, जो भी आपके true love होंगे। Okay, and let go of the old, welcome to a new. So आपके लिए यही एनर्जीज हैं। अगर पास्ट में कुछ भी था आपका, सो आप उसको लेट गो करो, बट हाँ आपके जो true love हैं जब वो आएंगे आपको पास्ट को भूलना पड़ेगा एंड नई चीज़ें आपकी लाइफ में अट्रैक्ट होगी, ठीक है। And which will take its own time to come and is possibly on its way. So of course आपको यही कहा जा रहा है, अगर आप अपने जो true love के आने के पहले पहले अपने आप को मूव ऑन करवा लेते हो हर एक चीज़ से, तो यहाँ पे आपको कहा जा रहा है आपके लिए बहुत अच्छी चीज़ें आने वाली हैं, नई शुरुआत आपकी लाइफ में होगी जब भी आपके true love आएंगे। एंड येस, न्यू बिगनिंग्स आप अट्रैक्ट कर सकते हो लव लाइफ में, करियर में, मनी वाइज आप, ठीक है, मैरिज के लिए भी आप अपनी न्यू बिगनिंग्स स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है आप लॉन्ग डिस्टेंस में होने वाले हो, जो भी आपके true love है ना वो आपसे बहुत दूर होंगे, ठीक है। लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप यहाँ पे दिख रहा है आपका उनके साथ, because यहाँ पे अलग अलग शेड्स है, लाइक ये थोड़े से है ना, मतलब शेड देखो उनके, बट हाँ ये यहाँ पे बीच में रास्ता है। सो डिफरेंट रिलीजन कास्ट के भी आपके पार्टनर हो सकते हैं, अलग रिलीजन अलग कास्ट हो सकती है उनकी, ठीक है। सो ये एनर्जीज हो सकती हैं उनकी। वेट अ मिनट गाइस, नहीं टिकेगा ये, है ना, ओके टिक गया। सो ओके सो गाइस आपके लिए क्या एनर्जीज आ रही हैं, कौन है आपके true love? सबसे पहले तो गाइस पेज ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जीज हैं, किंग ऑफ स्वॉर्ड्स, ओके जी, नाइन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जीज है, okay, the moon card is here, the world card is here and the last one is four of pentacles. Bottom of deck guys यहाँ पे है ace of cups and middle energies क्या है यहाँ पे, एस ऑफ पेंटिकल्स। मैंने क्या बोला गाइस, अभी क्या बोला, नई शुरुआत आपकी लाइफ में ये पर्सन लेके आ रहे हैं और वो न्यू बिगनिंग्स ही यहाँ पे दिख रहे हैं। आपको दिख रहा है ना आपकी लाइफ में ना फाइनेंशियल अबंडेंस आएगी, उसके बाद आपकी लाइफ में पैसा आना स्टार्ट होगा, वो भी अनएक्सपेक्टेडली एकदम से कोई न्यू जॉब मिल सकती है जिसके थ्रू आपको मनी गेन होने लग जाए, कोई आपका ऐसा बिजनेस स्टार्ट कर लोगे जिससे आपको पैसा आप गेन कर पाओ, है ना, पैसा आपकी तरफ आ पाए। एंड ऐसे ही आपकी लाइफ में नई शुरुआत आपके लव लाइफ में भी दिख रही है hundred percent. Okay so yes, ace of cups है, true love तो है ही, है ना, true love, ओवरफ्लो लव यहाँ पे दिख रहा है आप दोनों की तरफ से। Okay and also new beginnings हैं, मतलब नई शुरुआत। अगर आप किसी रिलेशनशिप में हो तो यस ऐसा भी हो सकता है उसी रिलेशनशिप में, चाहे वो आपके कार्मिक थे पहले बट आपके बाद में वो true love बन जाए, ऐसा भी हो सकता है। ओके, because जितना कर्मा था वो ख़त्म हो चुका है, बट अब नई शुरुआत में एनर्जीज आ चुके हैं। बाकी यहाँ पे न्यू पर्सन ही दिख रहे हैं कोई, बट हाँ ये जो भी पर्सन है ये खुद आपको ऑफर देंगे। मुझे यहाँ पे यही एनर्जीज आ रही है कि हाँ आपको खुद ही ऑफर देने वाले हैं अपनी तरफ से, खुद आएंगे आपकी तरफ आपको ऑफर देने, ठीक है, लव लाइफ में मतलब आपको प्रपोजल देने। एंड यस कमिटमेंट भी यहाँ पे हो सकती है, बट हाँ वो कमिटमेंट इतनी ज़्यादा बड़ी नहीं उस टाइम हो सकती, बट हाँ कमिटमेंट दिख रहे। बट हाँ एक और बात बता दूँ, ये पर्सन थोड़े इगोइस्टिक है, उस टाइम तो आपको लगेगा कि यस ये बहुत ज़्यादा चाइल्ड लाइक नेचर है इनका, है ना। बट आफ्टर दैट जब आप इनसे मतलब होता है ना कि यस आपके true love हैं तो ऑफ कोर्स, बट हाँ थोड़ा सा ये स्ट्रिक्ट हो सकते हैं, ठीक है, स्ट्रेट फॉरवर्डली बात करने वाले होने वाले हैं, थोड़ा गाली वगैरह अगर आप भी देते हो तो ये भी देते होंगे, ठीक है। एंड यस यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि हाँ थोड़े से पॉजिटिव नेचर के भी दिख रहे हैं, ठीक है, पॉजिटिव नेचर यहाँ पे दिख रहा है मुझे। नाइन ऑफ पेंटिकल्स शो करता है कहीं ना कहीं आपके पार्टनर जो true love हैं ये अभी इस टाइम सिंगल हैं, ठीक है, ये बिल्कुल भी कोई रिलेशनशिप में नहीं है, या फिर जब आपकी लाइफ में ये आएंगे आप सिंगल हो गए उस टाइम, वाइस वर्सा एनर्जीज यहाँ पे दिख रही हैं। ओके, सो यस इंडिपेंडेंट हैं वो अपना अपनी लाइफ में, मनी फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा स्टेबिलिटी है उनकी लाइफ में। ओके, एंड ऑल्सो यहाँ पे ये भी दिख रहा है बिजनेस वगैरह उनका है, यहाँ पे बिजनेस की एनर्जीज यहाँ पे दिख रही हैं। ओके, ज़्यादा बिजनेस की एनर्जीज मुझे यहाँ पे दिख रही है आपके पार्टनर का, या कोई प्राइवेट जॉब हो सकती है जिसके थ्रू बहुत अच्छी अर्निंग है। Okay, I think sixty to seventy around या फिर वन लैख के अराउंड, ठीक है, ऐसी कुछ सैलरी की मुझे एनर्जीज दिख रही हैं, ठीक है, उससे ज़्यादा भी हो सकती है, ठीक है, तीन चार लाख भी हो सकता है, बट हाँ आ, मतलब हो सकता है इसके आसपास, मतलब अच्छी अर्निंग उनकी दिख रही है मुझे। एंड यूट्यूब से गाइस कोई ये काम करते होंगे बिकॉज यहाँ पे फॉरेन से कोई ना कोई इनकम यहाँ पे सोर्स दिख रहा है उनका। द वर्ल्ड कार्ड की एनर्जीज हैं। ओके, एम एन सीज में जॉब हो सकती है इनके, एम एन सीज में काम करते होंगे ये जो भी आपके true love हैं, या फिर फॉरेन में होंगे ये, ठीक है, फॉरेन में रहते होंगे। द मून कार्ड है यहाँ पे शो करता है कहीं ना कहीं आपके पार्टनर थोड़े से true love हैं जो आपके, वो सीक्रेट्स रखने वाले होंगे, ठीक है, हाइडिंग वाला नेचर उनका हो सकता है, चीज़ों को हाइड करके रखना, जल्दी शो नहीं करना अपने सच को, ठीक है। सो ये एनर्जीज यहाँ पे दिख रही हैं। कहीं ना कहीं आप दोनों ही कार्मिक soulmate हो सकते हो पहले, फिर बाद में true love बन जाओ, ऐसा भी हो सकता है, या फिर आप दोनों ही true love तो हो बट हाँ आपके अंदर कर्मा भी है, मतलब आप दोनों के रिश्ते में कुछ ना कुछ कार्मिक भी दिख रही है एनर्जीज, ठीक है। सो यहाँ पे सेविंग्स की एनर्जीज के लिए बोला जा रहा है, या फिर कंफर्ट जोन छोड़ के आगे बढ़ने के लिए बोला जा रहा है आपको। ओके, सो ये एनर्जीज यहाँ पे मुझे दिख रही हैं। फाइनेंशियली बहुत अबंडेंस यहाँ पे दिख रही है, फाइनेंशियली बहुत स्टेबिलिटी आपके पार्टनर की लाइफ में दिख रही है, जो भी आपके true love हैं। एंड यस अनएक्सपेक्टेडली दोनों की लाइफ में ब्लेसिंग आएंगी फाइनेंशियली। सो यहाँ से देख लेते हैं क्या एनर्जीज आ रही हैं आपके लिए।
Okay, material and financial changes हैं यहाँ पे। सो आपकी लाइफ में बहुत सारा फाइनेंशियल चेंजेस आपको देखने को मिल सकते हैं। फाइनेंशियली इंस्टेबिलिटी हो सकती है पहले जब भी आपको ये मिले, बट आफ्टर that आपकी लाइफ में एकदम से फाइनेंशियल चेंजेस आएंगे। एंड यस, आप अच्छी लाइफ में अपने ग्रोथ करोगे because यहाँ पे पैशन इग्नाइटेड है आपकी लाइफ में। सीधे से एस ऑफ कप्स भी आ चुका है, एस ऑफ सो पेंटिकल्स भी आ चुका है और ये एस ऑफ वॉन्ड्स है, ठीक है। सो पैशन भरता हुआ दिख रहा है, पैशन की एनर्जीज नए सिरे से आपकी लाइफ में स्टार्ट होते हुए दिख रही है। एंड ये जो आपके true love हैं ये बहुत ज़्यादा अच्छे पर्सन मुझे दिख रहे हैं because यहाँ पे आपके आसपास ना येलो एनर्जीज का ऑरा क्रिएट होता हुआ दिख रहा है जो कि पॉजिटिव एनर्जीज को शो करता है, ठीक है। सो बहुत पॉजिटिव हो सकते हैं आपके पार्टनर। वाओ, सीधे इसे कहते हैं नई शुरुआत। नई शुरुआत मेन कार्ड की एनर्जीज आई हैं तो मैंने अगर कुछ बोल दिया वो होकर रहता है, ठीक है। जिन्होंने मेरे से पर्सनल रीडिंग ली है उनसे पूछ लीजिए, चाहे वो प्रेगनेंसी रीडिंग है, चाहे वो लव रीडिंग है, चाहे वो मैरिज रीडिंग है, बहुत सारे लोगों के रिव्यूज़ आ चुके हैं और उनकी वो वो चीज़ें हो चुकी हैं, ठीक है। कुछ लोग रिव्यूज़ दे देते हैं, कुछ लोग नहीं देते हैं, तो ऑफकोर्स मैंने उतने ही पोस्ट कर रखे हैं रिव्यूज़ जिन्होंने दिए हैं, और जिन्होंने नहीं दिए हैं तो वो अलग बात है, ठीक है। बट येस, आप पर्सनल रीडिंग ले सकते हो विदाउट कोई टेंशन मुझसे। पर्सनल रीडिंग का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टाइम स्टैम्प्स के जस्ट ऊपर, इंस्टाग्राम का लिंक, ओके। या फिर आप लोग ऊपर अबाउट सेक्शन से भी जो मेन चैनल के पिक्चर है उसके जस्ट नीचे देखना, ठीक है, लिंक दिखेगा, वहाँ से आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर लेना। सी दिस 111 की एनर्जीज आई हैं गाइस यहाँ पे, 111, वाओ। सो गाइस आपको बहुत ज़्यादा लव यहाँ पे दिख रहा है, true love है तो ऑफकोर्स आपके लवर होंगे ये। यहाँ पे लव बिगिंस की एनर्जीज हैं, बहुत ज़्यादा ओवरफ्लो लव यहाँ पे दिख रहा है। एंड यस, यहाँ पे जैसे है ना दोनों हाथ है अलग अलग, बट हाँ प्यार यहाँ पे बह रहा है, ठीक है। सो ये एनर्जीज हो सकती हैं। अब आपको इमेजिनेशंस के थ्रू समझाना पड़ता है, है ना। सो अगर आप समझते हो तो बहुत अच्छी बात है, थैंक यू सो मच, आप समझ रहे हो हर एक चीज़ को। सो बेस चक्रा की एनर्जीज है यहाँ पे। ये जो भी पर्सन होंगे ना गाइस, I don't know ये किसके साथ रीडिंग मैच हो रही है, बट हाँ मैं आपको 100% बता दूं, आपकी ज़िंदगी में नई शुरुआत आपको देखने को मिलने वाली है, पॉजिटिव शुरुआत, ओके। जब आपके true love आपकी लाइफ में आएंगे या आगे बढ़ने की आप सोचोगे, ठीक है। सीधे ये दो कार्ड्स आना चाहते थे, okay. Wow, true love is there guys. See this harmony card is here guys. आपके जो पार्टनर है ना वो बहुत ज़्यादा हारमोनियस रिलेशनशिप आपके साथ आगे बिठाने वाले हैं, मतलब आपके लिए यहाँ पे मैरिज भी दिख रही है, ठीक है, शादी आगे दिख रही है true love के साथ अपने। 6 नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है। एंड यस, soulmate या twinflame एनर्जीज यहाँ पे मुझे दिख रही हैं। एंड यस, true love ही होने वाले हैं आपके, ठीक है।
बहुत ज़्यादा प्यार यहाँ पे दिख रहा है। आप दोनों ने एक दूसरे को मैनिफेस्ट किया है, मुझे ये भी एनर्जीज फील हो रही है। ओके, एंड आप दोनों चाहते हो कि आप एक दूसरे के साथ न्यू बिगनिंग्स करो, नई शुरुआत करो। न्यू बिगनिंग्स अगेन यहाँ पे आया है, see this, see this, new beginnings, new beginnings. So ये तो हंड्रेड परसेंट यही शो कर रहा है कि हाँ आप लोग अपनी लाइफ में नई शुरुआत करोगे, आगे बढ़ने की कोशिश करोगे। बट हैव पेशेंस, सब कुछ टाइम के साथ साथ होगा, बस पेशेंस रखिए, सब कुछ अच्छे से एनर्जीज हो जाएंगे। सो वन नंबर बहुत इंपॉर्टेंट होता है आपके लिए, ट्रिपल वन की एनर्जीज यहाँ पे दिख रही हैं। ओके, सो यहाँ पे आपके लिए गाइडेंस क्या है ये देख लेते हैं हम। सो, क्या गाइडेंस है यूनिवर्स, एंजल्स, गाइड्स की तरफ से आपके लिए। ओके, सो एक्सपेक्ट करिए गाइस मिरेकल्स उस टाइम। न्यू बिगनिंग्स क्यों यहाँ पे आ रहा है गाइस, यही शो कर रहा है कि हाँ एक्सपेक्ट करिए मिरेकल्स, होली स्पिरिट की एनर्जीज हैं। Remember that only love is real. So यही याद रखिए, प्यार एक सच्चाई है, प्यार ही रियल भावना है जो हम सभी को शो कर सकते हैं, लाइक हमारी मदर हमें शो करते हैं, ठीक है। सो वही एनर्जीज हैं यहाँ पे। Miracles will occur naturally guys, miracles naturally होंगे, ठीक है। आपकी लाइफ में आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कब होंगे miracles. So spirit has your back, spirits आपके साथ हैं, आपको यही कहा जा रहा है। एंड सनत कुमारा ये शो करना चाहते हैं कि लाइट एक्टिवेशन आपकी लाइफ में होगी। सो, सो यहाँ पे guys shine your light, shine your light की एनर्जीज हैं। सो ऑफकोर्स आप अपनी रोशनी बिखेरिए, अपने टैलेंट्स को शो करिए सबको। आपकी जो इंटरनल गाइडेंस है ना वो लाउडली और क्लियरली सबके सामने आते हुए दिख रही है, ठीक है। एंड यस, आपको कुछ ना कुछ मैसेज देना चाहती है आपकी internal guidance. And yes, commander अस्तर हैं, कॉल टू एक्शन की एनर्जीज हैं। आपको कहा जाए चार्ज लीजिए अपनी लाइफ का, खुद चार्ज लीजिए, lead by example. Okay, yes, universe आपको कहना चाहते हैं क्योंकि यहाँ पे यूनिवर्स की एनर्जीज हैं, है ना, यहाँ पे भी यूनिवर्स की एनर्जी, और यहाँ पे यही आपको कहना चाहते हैं एक्शन लीजिए अपनी लाइफ में, जो भी आप चाहते हो उसके लिए एक्शन लेना पड़ेगा आपको, अपना चार्ज खुद लेना पड़ेगा, ठीक है, अपने लिए स्टेप खुद लेना पड़ेगा आपको। वॉक your talk की एनर्जीज है यहाँ पे। सो होरस की एनर्जीज आई हैं, कॉस्मिक गेटवे। सो जो भी आपके जो true love होने वाले हैं ना वो बहुत ज़्यादा मैग्नेट, उनके थॉट्स बहुत मैग्नेटिक पावरफुल होने वाले हैं, वो बहुत इंट्यूटिव हो सकते हैं। आपको ये भी कहा जा रहा है miraculous changes are occurring. So आपकी लाइफ में मिरेकल्स होते हुए आपको दिखेंगे। एंड यस, सेरापिस भी आए हैं, सो ये यही शो करना चाहते हैं, असेशन की एनर्जीज हैं यहाँ पे। Move into your true self, so true self की तरफ मूव करिए अपनी। Rise up the darkness, the light is here. So darkness से आगे बढ़िए एंड लाइट, रोशनी आपकी तरफ आते हुए दिख रही है, ठीक है। एंड राधा रानी आई हैं गाइज यहाँ पे, सोल फ्लेम की एनर्जीज है यहाँ पे।
ये जो भी आपके true love होने वाले हैं आपके soulmate भी हो सकते हैं। ओके, सो यहाँ पे मुझे लोटस फ्लावर बहुत ज़्यादा अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहा है। सो लोटस, आपको पता है गाइस, कोई भी जो लोटस होता है मतलब वो कहाँ, मीन्स वो कहाँ उगता है, है ना। सो वो कहाँ ग्रो करता है, वो एक गंदे पानी में, है ना, जिसको हम कहते हैं कि हाँ भाई आ, ये इस यहाँ पे गंदा पानी है, ठीक है, वहाँ वो ग्रो करता है, ठीक है। सो वो कहाँ इतना पवित्र माना जाता है, उसको देवी देवताओं को दिया जाता है। एंड आपको अगर पता हो अंबानी जी की जो शादी, जो अंबानी जी के घर में शादी हुई है ना राधिका मर्चेंट की, तो उसने क्या डाला हुआ अपने, जो उसने चोटी पता नहीं क्या कर रखा है कुछ तो, है ना, मतलब हेयर्स को, हेयर्स में मतलब डाल रखा है उन्होंने, है ना। ये लोटस फ्लावर्स आप देख सकते हो उनकी एक वीडियो में, मतलब उनके एक लुक में ये उन्होंने कर रखा है, ठीक है। शायद मैरिज वाले ही लुक है उनकी वो शायद, सो बट हाँ वो है। बट यस वो उगता कहाँ है, एक गंदे पानी में कहा जाता है कि उगता है। बट यस आपके जो true love होने वाले हैं वो आप या तो वो आपकी वैल्यू करेंगे बहुत ज़्यादा, ठीक है, आप बहुत वैल्यूएबल हो सकते हो, ठीक है, मुझे ऐसा भी फील हो रहा है, या फिर वो बहुत वैल्यूएबल होंगे, ठीक है, चाहे वो जैसे भी सिचुएशन से उठे हैं बट वो बहुत वैल्यूएबल हैं, ठीक है। एंड यस एक्सपीरियंस करोगे आप रिलेशनशिप हार्मनी एंड हीलिंग को। एंड यस हीलिंग आपकी लाइफ में आएगी गाइस, आप हीलिंग मैनिफेस्ट करोगे आप जब भी ये पर्सन आपकी लाइफ में आएंगे, आपके true love. ओके, सो यहाँ पे गाइस अगर आपको रीडिंग पसंद आई हो, like this reading, subscribe to this channel. And guys यहाँ पे बैलेंस बनाते हुए दिख रहे हो आप लोग बहुत ज़्यादा, पता नहीं क्यों मुझे बैलेंस की एनर्जीज फील हुई, तभी मैंने ये मैसेज दिया है। मैं तो रीडिंग आपकी ख़त्म कर चुकी थी बट मुझे बैलेंस की एनर्जीज फील हो रही हैं। बैलेंस बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आपको true love अपना चाहिए ना, आपको अपनी लाइफ को में पहले तो बैलेंस क्रिएट करना होगा, देन आफ्टर दैट आप कह सकते हो कि हाँ आ, मैं अब अपनी लाइफ में मैनिफेस्ट करने के लिए रेडी हूँ अपने true love को। के एनीवेज गाइस अभी के लिए इतना ही। हर हर महादेव, राधे राधे। पर्सनल रीडिंग के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो। इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टाइम स्टैम्प्स के जस्ट ऊपर। यहाँ अगर आपको पर्सनल रीडिंग लेनी है तो ऑफकोर्स इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में। एंड ऑल्सो अभी के लिए इतना ही। हर हर Mahadev, Radhe Radhe, God bless you everyone, bye, take care. So hello everyone guys, second pile जिनके भी नेम के इनिशियल एन से लेके जेड के बीच में आते हैं, जहाँ आपने गाइस रिस्पेक्ट कार्ड को पिक किया है मीन सेकंड पाल को, तो देख लेते हैं गाइस आपकी लाइफ में कौन है आपके true love. And first pile में मैं बताना भूल गई है ना कि आपके पार्टनर कब तक आएंगे। सो यस मैं इस पाल में ज़रूर बता दूंगी, है ना, अब मेरे से मिस्टेक हो गई उसको मैं ऐड ऑन बाद में करूँगी। सो यस गाइस कौन है आपके true love, वो आपको कब तक मिलेंगे, ठीक है। सो यहाँ पे सबसे पहले तो रिस्पेक्ट कार्ड है गाइस यहाँ पे, एंड सबसे पहली चीज़ तो गाइज रिस्पेक्ट कार्ड ये शो करता है, कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में ये जो भी आपके ट्रू लवर हैं ये बहुत रिस्पेक्टफुल फुली आपसे बात करने वाले हैं। एंड यस, ये बहुत ज़्यादा मतलब आज्ञाकार जैसे होता है ना बच्चा अपने पेरेंट्स का, वैसे होने वाले हैं। रिस्पेक्ट करनी सिखाया है इनके पेरेंट्स ने इनको सबकी, ठीक है। And yes, show respect for your teachers और whoever mentors you. So yes, आपको कहा जा रहा है सबकी रिस्पेक्ट करो, बस यही आपको कहा जाए, टीचर्स हों चाहे आपके गुरुज हों चाहे आपके मेंटर्स लाइक जिनको हम कहते हैं ना, सो वो हो, उनके रिस्पेक्ट करो हर टाइम, सो that वही आपको हर एक चीज़ लर्न करवाते हैं, वही आपकी लाइफ में होते हैं, है ना, जो आपको लर्न करवाने में आपकी हेल्प करते हैं। लाइक फॉर एग्जांपल बचपन में अगर आपके टीचर अच्छे नहीं होते तो कई बच्चों को वो समझा ही नहीं पाते हैं ना, ए बी सी डी ही नहीं आता है कई बच्चों को ना चाइल्डहुड में। सो यस, बड़े होकर आप तभी आप इंग्लिश की तरफ जा पाओगे अगर आपके चाइल्डहुड में आपका बेसिक्स बहुत अच्छा था। ओके, सो यस, यहाँ से देख लेते हैं टैरो के थ्रू क्या एनर्जीज हैं आपके लिए इस टैरो के थ्रू। कौन है आपके true love, क्या आप इनसे मिल चुके हो या नहीं, कब तक मिलोगे गाइस आप इनको। ओके, यहाँ पे तो एम्परर कार्ड आ चुका है, यहाँ पे आ चुका है the devil card. Okay, wow, the lovers, ten of pentacles, great, eight of cups, and the last card is queen of swords के एनर्जीज है। बॉटम ऑफ डेक गाइस यहाँ पे है the king, knight of wands, middle energies हैं यहाँ पे page of wands. Okay, so कौन है आपके true love? सबसे पहले तो गाइज ये जो भी पर्सन है ये बहुत ज़्यादा ओवर, ओवर पैशनेट आपको लेकर होने वाले हैं, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव आपकी तरफ, ठीक है, आपको लेकर आप बहुत अट्रैक्टिव होंगे ये। ओके, यस, आप पास से मूव ऑन कर रहे होगे जब ये पर्सन आपको मिलेंगे, एंड I feel कि आप इनसे मिल चुके हो। I don't know why but second pile आप मिल चुके हो अपने सोल में, सॉरी true love से, ठीक है। एंड ये जो भी पर्सन है थोड़े से स्ट्रिक्ट हो सकते हैं, ठीक है, लाइक एम्परर की एनर्जीज यहाँ पे हैं तो स्ट्रिक्ट एंड गुस्से वाले हो सकते हैं, एंगरनेस है, ईगोइस्टिक हो सकते हैं एंड थोड़े से स्ट्रेट फॉरवर्ड भी हो सकते हैं, या आपके पार्टनर जो हैं वो ऐसे हो सकते हैं। मुझे ऐसा भी लग रहा है आपके true love एक नहीं है, वैसे तो true love एक नहीं होता है, बहुत सारे हो सकते हैं, soulmate एक नहीं होता है, बहुत सारे हो सकते हैं, बट twinflame एक ही होता है, ठीक है।
तो कहते हैं ना हमने पहले भी सच्चा प्यार किया फिर से सच्चा प्यार किया, तो वो क्या बात होती है ना, मतलब प्यार तो हो जाता है। ये चीज़ यहाँ पे आपके लिए कहा जा रहा है। सो, यहाँ पे पेज ऑफ वॉन्ड्स है, नाइट ऑफ वॉन्ड्स है। ये शो करता है कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में पैशनेट एनर्जीज को। ये कोई ऐसे पर्सन होने वाले हैं जो बहुत ज़्यादा पैशनेट होने वाले हैं आपको लेकर। पहले वो लाइक चाइल्ड लाइक नेचर, वो कभी कभी चाइल्ड लाइक नेचर भी, बिहेवियर भी आपके साथ रखते हैं। कभी कभी गाइस बहुत ज़्यादा लविंग केयरिंग एनर्जीज भी आपको शो करते हैं, थोड़ा फ्लर्टी नेचर अपना शो करते हैं आपको, ठीक है। सो ये चीज़ें मुझे यहाँ पे दिख रही हैं। एंड यस, आप बहुत इंट्यूटिव हो, आप सीधा मुंह पे बोल देते हो जो आपके मन में है। आप गुस्से वाले भी हो सकते हो, आपके अंदर भी ईगो हो सकती है, ठीक है। एंड यस, इंट्यूटिव हो आप एंड आपके माइंड को पता है कि आप सही हो तो सही हो, अगर नहीं तो नहीं, ठीक है। मतलब बिल्कुल स्ट्रेटली जो है वो है, ठीक है। सो, ऐसी एनर्जीज में रहने वाले इंसान हो। सो ये पर्सन भी कुछ ऐसे ही होने वाले हैं, यस। बट हाँ, कहीं ना कहीं मूव ऑन की एनर्जी है, या तो ये पर्सन फ़ौरन चले गए हैं या फिर इस पर्सन से आपने पहले मूव ऑन किया है या इस पर्सन ने आपसे मूव ऑन किया है, बट आफ्टर सम टाइम ये पर्सन आते हैं। या फिर आप जब अपने पास्ट लाइफ से मूव ऑन करोगे या पास्ट की चीज़ों में लाइफ में जो कुछ हुआ उसको मूव ऑन, उससे मूव ऑन करोगे, तब गाइस आपकी लाइफ में खुशियाँ आएंगी, ठीक है। तब आपकी लाइफ में सिचुएशन अच्छी होगी आपकी। एंड लवर्स कार्ड ये शो करता है कहीं ना कहीं लव लाइफ, ओके। आपकी लव लाइफ बहुत अच्छी दिख रही है यहाँ पे, ट्रू लवर है यहाँ पे। यस, डेफिनेटली आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा लविंग केयरिंग होने वाले हैं, ओके। एंड न्यू बिगनिंग्स आपकी लाइफ में देखने को मिल रही हैं मुझे, ओके। न्यू न्यू बिगनिंग्स आपकी लाइफ में होंगी। यस, आपके लिए सन कार्ड की एनर्जीज हैं यहाँ पे। एंड यस, यहाँ पे ऐसा भी दिख रहा है अगर आपके पार्टनर ने थोड़ा सा भी आपका आपको कुछ बोला, रिस्पेक्ट शो नहीं किया है, तो ये आप वहाँ से हट जाओगे, मुझे ऐसा भी दिख रहा है। या आपने ऐसा किया तो वो हट जाएंगे अपनी लाइफ में, ठीक है, वो पीछे हट जाएंगे। यस, बहुत ज़्यादा सेक्सुअली अट्रैक्टेड भी हैं वो आपके लिए, okay. Sensual and sexual powers भी उनकी बहुत ज़्यादा हाई होते हुए दिख रही हैं आपसे मिलने के बाद, ठीक है। सो यस, आपके लिए अगर राशियाँ मैं देखूँ तो वो है Aries, Gemini, Capricorn and Aries, Leo, Sagittarius, okay. बाकी यहाँ पे सभी के सभी साइन इंपॉर्टेंट हैं because आप देख सकते हो पहले तीनों ही मेजर अरकाना आए हैं। आपको अपनी ईगो छोड़नी होगी गाइस, अगर आपको लगता है कि हाँ आपको आगे बढ़ना है इसी पर्सन के साथ, ईगो छोड़ो, सब कुछ अच्छा हो जाएगा, ओके। एंड यस, थोड़ी सी स्ट्रिक्टनेस कम करो सो that love life में ऐसा ना हो कि हाँ भाई आप स्ट्रिक्टली बहुत ज़्यादा आगे बढ़ रहे हो, नो, ठीक है। एंड यस, फैमिली बहुत अच्छी है, फैमिली बहुत अच्छी है आपके true love, आपके जो भी ट्रू लवर है ना, उनकी फैमिली बहुत अबंडेंट है, रिच है, ठीक है। ये एनर्जीज दिख रही हैं। फाइनेंशियली बहुत स्टेबिलिटी है एंड ऑल्सो डॉग्स हो सकते हैं उनके पास, डॉग्स की एनर्जीज यहाँ पे हो सकती हैं, ठीक है। सो ये एनर्जीज है गाइज यहाँ पे। मुझे ऐसा लग रहा है आप दोनों मिल चुके हो, बाकी हाँ, टाइमिंग मैं आपको बता दूँ कब तक मिलोगे, मुझे ऐसा लग रहा है अगर नहीं मिले हो तो ये जो एट्थ मंथ आ रहा है ना इसी साल का, उस टाइम तक आप मिल जाओगे, या फिर अभी आठ महीने और बाकी हैं, छः महीने बाकी हैं अभी और, या फिर जून में आप मिल चुके हो, या फिर किसी भी मंथ की, किसी भी ईयर की जून को, या फिर अगस्त को या अक्टूबर को। सो, और क्या एनर्जीज आ रही हैं यहाँ पे? से दिस, इतनी शफलिंग के बाद भी फर्स्ट पाइल वाली ही बॉटम ऑफ डेक आ गया है। यहाँ पे हार्मनी है, सो ऑफ कोर्स प्यार यहाँ पे दिख रहा है, लव एंड हार्मनी की एनर्जीज यहाँ पे हैं, शो हो रही हैं। मैरिज की भी एनर्जीज शो हो रही है, सो यस आपकी डेफिनेटली मैरिज होते हुए दिख रही है यहाँ पे। एंड आगे जाकर शायद फ्यूचर में आपकी शादी ही हो जाए, ओके। बट हाँ, आपको true love के साथ अगर आगे बढ़ना है सो कहीं ना कहीं आपको सफ़र करना पड़ेगा साइलेंस में, या तो वो अपने काम में बिज़ी रहते हैं, अपने आप में बिज़ी रहते हैं, सो उनके पास टाइम नहीं होता है। बट यहाँ पे आपको कहा जा रहा है आप सफ़र करते हुए दिख रहे हो अपने साइलेंस में अकेले रहकर। बट हाँ, रिकॉग्निशन एंड रिवॉर्ड की एनर्जीज हैं, ओके। आपको रिकॉग्नाइज किया जा रहा है, रिवॉर्ड्स आपको दिए जा रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। सो यस, आपके लिए पड़ी हैं चीज़ें, आपको यहाँ पे रिकॉग्निशन ज़रूर मिलेगी, रिवॉर्ड्स ज़रूर मिलेंगे। सो, यहाँ भी आपके लिए यही एनर्जीज है गाइज, ओके। मुझे कुछ और फील ही नहीं हो रहा है ना। See this, oh my god, because वो ये बताना चाहते थे कि अब अगला कार्ड निकालो जल्दी, मुझे उसमें इंटरेस्ट नहीं आ रहा, अब कुछ और बड़ा होने वाला है, ओके। सो यहाँ पे स्पिरिचुअल यूनियन की एनर्जीज हैं, आपके और आपके पार्टनर के बीच में स्पिरिचुअल यूनियन का योग यहाँ पे दिख रहा है, स्पिरिचुअल यूनियन यहाँ पे होते हुए दिख रही है। एंड यस, आप दोनों का ही टेलीपैथिकली कनेक्शन हो सकता है, दोनों का ही थर्ड आई चक्र ओपन हो सकता है। एंड ऑल्सो यहाँ पे ओवरफ्लो लव यहाँ पे दिख रहा है आपकी तरफ से, ओके। ओवरफ्लो लव की वजह से ये हो रहा है। एंड यस, आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं न्यू बिगनिंग्स आपको देखने को मिलने वाली हैं। नेम फेम आपके पार्टनर के पास हो सकता है, जो भी आपके true love हैं, ठीक है। एंड नेम फेम उनके पास भी, सो दैट आपके पास भी होगा, ठीक है। सो यहाँ पे ये एनर्जी दिख रही है। एंड यस, आपकी विश, आपके पार्टनर के विश फुलफिल होगी यहाँ पे। उनकी कोई विश हो सकती है, बट हाँ उसको फुलफिल किया जा रहा है यहाँ पे। And yes, victory and success की एनर्जी है, कहीं ना कहीं आपके जो लवर है ना, true love है यहाँ पे, वो विक्ट्री एंड सक्सेस की भावना को लेके आ रहे हैं, ठीक है, अपनी लाइफ में कि यस आप जीत जाओगे, आपको आपकी लाइफ में एनर्जेटिक फील करोगे, आप सक्सेसफुल होगे अपनी लाइफ में। सो ऐसी एनर्जीज यहाँ पे दिख रही हैं।
आपके लिए two number, seventeen number, nine number, eight number, three number, six number, ये नंबर्स आपके लिए इम्पोर्टेंट होते हैं। ओके, सो यहाँ से क्या गाइडेंस है आपके लिए। ओके, द मरियम आई है गाइस। सबसे पहले तो आपको यही कहा जा रहा है सेक्रेड विजन क्रिएट करो, भगवान का नाम जपो, ओके, चूज करो फॉरगिव करना ना कि माफ़ करना, and also see the light in all. So सभी में रोशनी देखने की कोशिश करो, okay. And yes, remember that love has no boundaries. So प्यार की कोई सीमा नहीं होती, यहाँ पे आपको यही बोला जा रहा है। ओके, एंड ऑल्सो मैरी मैगडलीन की एनर्जीज हैं, टीचर अवेकन्स की एनर्जीज हैं। So you have something important to share, आपके पास कुछ ज़रूरी होना चाहिए जो आप शेयर कर सकते हो। फॉलो करिए अपनी इनर कॉल को, आपको यही बोला जा रहा है, अपनी इनर कॉल को, अंतर मन को अपने फॉलो करो, ठीक है। And yes, don't let anything stop you. So हर एक चीज़ को मतलब don't let anything stop you guys, है ना। किसी भी चीज़ को अपने आप को रोकने मत दो, बस आगे बढ़ते रहो, ठीक है, अपने true love के साथ। एंड ये पर्सन भी आपको यही सब चीज़ें लर्न करवाते हुए दिख रहे हैं। And yes, lady Venus downloads and understanding आपके माइंड में होते हुए दिखेगी आपको। But yes, truth is being revealed, deep insights are coming from heaven and the astral realm. So deep insights का ही हेवन की तरफ से आते हुए दिख रहे हैं एंड एस्ट्रल रियलम की तरफ से भी, ओके। एंड यस, ऑडिन आए हैं, साइकिक इनसाइट की एनर्जी शो कर दिए। सो ऑफकोर्स ये शो यहाँ पे आपको यही बोला जा रहा है ऑडिन की तरफ से कि यस, आपके जो भी पार्टनर हैं, आप इनका थर्ड आई चक्र ओपन है। वो मैंने आपको यहीं पे बता दिया था, थर्ड आई चक्र टेलीपैथिकली कनेक्शन आप दोनों में हो सकता है एंड बहुत इंट्यूटिव हो सकते हो आप आज के लिए, ठीक है। एंड यस, आपकी थर्ड आई चक्र ओपन है। See truth for what it is, okay. And also follow करिए इंट्यूशन को, सॉरी हाँ जी, फॉलो करिए गाइज अपने इंट्यूशन को, अपने अंतर मन को फॉलो करने की कोशिश करो। एंड अल्मोड़ा आए हैं यहाँ पे, आपकी awakening presence process, awakening presence guys चल रही है, ओके। सो यस, यूनिवर्स आपके साथ हैं and Vera clock of protection and divine love. So आपको प्रोटेक्शन और डिवाइन लव की ज़रूरत है यहाँ पे। एंड यस, यूनिवर्स आपके साथ हैं। यस, मुझे ऐसा लग रहा है गाइज आप इन सब मंथ्स में मिल चुके होगे या मिल जाओगे, ठीक है। एट्थ मंथ, टेंथ मंथ इस साल का आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है। एंड आई थिंक मैंने पता नहीं कौन सा मंथ बोला है, बट हाँ आप देख लेना, चेकआउट कर लेना, टैप टैप करके पीछे जाके, ठीक है। एनीवेज, यहाँ पे हिलेरियन आए हैं।
सो हिलेरियन आपके डिवाइन हीलिंग के ऊपर फोकस करते हैं। सो आपकी डिवाइन हीलिंग यहाँ पे हो सकती है, ठीक है। एंड यस, आपके जो भी ये true love है ये आपके डिवाइन हीलिंग होने में हेल्प करेंगे आपके, okay. And also on your sensitivity, sensitivity को ऑनर करने की कोशिश करो। Retreat to recharge and heal, okay. And yes, your light can support others. So आपकी रोशनी दूसरों को सपोर्ट करते हुए दिख रही है। वही चीज़ है कि यस, आ, आपको सेंसिटिव हो, आप खुद सेंसिटिव हो, ठीक है। एंड यस, यहाँ पे रिट्रीट, अपने आप को रिचार्ज करो, हील करो, यही आपके लिए मैसेज आया है, ओके। सो गाइज, अगर आपको रीडिंग पसंद आई हो second pile, so like this reading, subscribe to this channel. And guys, आपके जो true love है ना वो बहुत इंट्यूटिव हैं, फाइनेंशियली बहुत अबंडेंट फैमिली से हैं, कहीं ना कहीं बहुत पैशनेट हैं, बहुत ज़्यादा ओवर पैशनेट एनर्जीज में भी हो सकते हैं, बट दूसरी साइड उनकी ये है कि वो बहुत स्ट्रिक्ट है, ईगोइस्टिक है, ठीक है। सो ये एनर्जीज हो सकती हैं आपके लिए, बट मैंने आपको बताना था, बता दिया है, ठीक है, जो भी आपके true love होने वाले हैं। बट हाँ, अगर आपको इसकी इसी क्वेश्चन के रिगार्डिंग या किसी भी क्वेश्चन के रिगार्डिंग पर्सनल रीडिंग लेनी है तो ऑफकोर्स आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर लेना, ओके। इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टाइम स्टैम्प्स के जस्ट ऊपर, या फिर आप लोग ऊपर अबाउट सेक्शन से भी देख सकते होगे। एंड यस, सो ये एनर्जीज हैं गाइज यहाँ पे। अभी के लिए इतना ही। Har Har Mahadev, Radhe Radhe, God bless you everyone, bye guys.